दिन दहाड़े हजारी पहाड़ परिसर में उस समय हड़कंप मच गया जब एक युवक ने कृष्णानगर निवासी 60 वर्षीय वृद्धा और एक 10 वर्षीय बालक की निर्ममता से हत्या कर दी। प्रेम संबंध में बाधा बने प्रेमिका की दादी और उसके भाई पर चाकू से वार कर उन्हें मौत के घाट उतार दिया। मृतका हजारी पहाड़ कृष्णानगर निवासी प्रमिला धुर्वे और बालक यश मोहन धुर्वे बताया गया है। हत्या के बाद देर रात आरोपी हंसापुरी निवासी आरोपी मोइन खान वल्द गुलाम सरवर ने मनकापुर पुलिया के नीचे ट्रेन के सामने कूदकर आत्महत्या कर ली। पुलिस को रात 11 बजे आरोपी की आत्महत्या की जानकारी मिली। सूचना मिलते ही पुलिस ने मौके पर पहुंच पंचनामा कर रेलवे ट्रैक पर पड़े आरोपी के शव को पोस्टमार्टम के लिए भेज मेयो अस्पताल भेजा। जानकारी है कि आरोपी मोइन से गुंजन धुर्वे की पहचान करीब डेढ़ वर्ष पहले इंस्टाग्राम पर हुई। युवती श्री मोहिनी कॉम्प्लेक्स चौक स्थित रायसोनी कॉलेज में पढ़ती थी और आरोपी कोई कामकाज नहीं करता था। कुछ ही समय में दोनों के बीच गहरी दोस्ती हुई थी। इसके बाद वह एक साथ घूमने फिरने लगे थे। कुछ ही महीनों में उनकी दोस्ती प्यार में बदल गई। गुंजन के माता-पिता प्रेम प्रकरण के सख्त खिलाफ थे। मामला आगे न बढ़े इसलिए माता-पिता ने लड़की के बाहर निकलने पर प्रतिबंध लगा दिया। युवती के पिता पेंटिंग का काम करते हैं और मां भी कुछ काम करती है। गुरुवार को दोनों काम पर गए हुए थे। मोइन के सर पर खून सवार था। शुक्रवार की दोपहर करीब तीन बजे वह दोबारा उसके घर गया। घर में लड़की की दादी और उसका छोटा भाई था। दादी कुर्सी पर बैठी हुई थी। उसने दादी से उसका पता पूछा, लेकिन कोई जानकारी नहीं देने पर वह बौखला गया और उसने चाकू से उस पर सपासप वार करना शुरू कर दिया। वही यह शौचालय गया था। लौटने पर उसने दादी को खून से लथपथ देखा और आरोपी को देख भागने की कोशिश करने लगा, लेकिन मोइन ने उसका पीछा कर चाकू से उसके गले पर कई वार कर बालक को मौत के घाट उतार दिया और फरार हो गया। चीख पुकार की आवाज सुनकर पड़ोसियों ने पुलिस को इसकी जानकारी दी। घटनास्थल पर पहुंच पुलिस ने पंचनामा कर शव को पोस्टमार्टम के लिए रवाना किया। इस घटना से मृतक के परिवार में शोक का माहौल छा रहा। लड़के और लड़की के परिवार वालों के बीच पंद्रह दिन पहले उसी के घर में बैठक भी हुई। इसमें दोनों को समझाकर अलग होने के लिए कहा गया। इसके बाद परिवार वालों ने लड़की का फोन लेकर उसे अपने मामा के घर भेज दिया। कई दिनों से उसके नहीं दिखाई देने पर वह बौखला गया और पांच दिन बाद आरोपी उसे ढूंढते हुए उसके घर जा पहुंचा। वहां उसने गुंजन को कहाँ छुपा रखा है पूछने लगा। बेटी का पता नहीं बताने पर उसने परिवार के साथ गाली गलौज कर काफी झगड़ा किया और मृतक यश के साथ उसने मारपीट भी की। इसके बाद वह घर से चला गया। परिवार वालों ने इसकी जानकारी पार्श्व चौधरी को दी। उसने पुलिस में शिकायत दर्ज करवाने का सुझाव दिया, लेकिन किसी कारणवश उन्होंने पुलिस से इसकी शिकायत नहीं की।